हैलो गाई 빵ण डी ठीज हम इस तो गाई सरे ऩई मावल 27 डीज़ काफी कमाल के दूपcken लारहे में हाज हब्सक्री गौरि आपकमिंग मूबिए अब Kevin Feige काम करने तो इससे प्रॉब्लम क्या है? प्रॉब्लम यह है कि Marvel fans का यह कहना है कि Kevin Feige पर Spider-Man के लिए टाइम नहीं है, वो Spider-Man के उपर फोकस नहीं कर रहे हैं, और जबकि वो काम कर रहे हैं एक अलग उनिवर्स पर, वो भी Star Wars, तो fans काफी ज़्यादा नारज हैं Kevin Feige के इस decision से, साथी साथ बात करते हैं, Team Kelly finally streaming हो चुकी है, इन इंदी में, आप जाके देख सकते हो Netflix में, अगर आप Netflix की TV सीरीज देखना पसंद करते हो, काफी अच्छी ए कॉमेडी है, देखना जरूर, उसी के साथ The Quit Place, इस तरीके से उनने message डाला, उसी के साथ, बैडमेन मूवी में, मार्शल अली confirm हो चुके हैं, कि वो किसी का role play करने वाले है, वो role कौन सा था, तो पहले rumor चल ला था, कि वो Commissioner Gordon का role play करेंगे, पर ऐसा नहीं निकला, और फाइनली, जॉन को भी कास्ट कर ले गया है, बैडमेन मूवी में, जी हाँ, और उनके लिए rumor आया है, कि वो दो character play कर सकती है, चाहतो वो Riddler का हो सकता है, चाहे वो Penguin का हो सकता है, ये दौनों ही villain है, पर अभी तो confirm नहीं हुआ है, कि वो कौन सा role play करने वाले हैं, पर मैं तो कोशिच करूँगा, कि पिंग विंग का करें, और देन अच्छा लगेगा, और फाइनली, जैफ्री को भी कास्ट कर ले गा है, और इसका rumor आया है, और confirmation के साथ भी rumor आया है, कि शयाद ये Commissioner Gordon का role play करेंगे, तो यानि कि Marshall Ali इसका role play करने वाले नहीं है, जैफ्री देन का भी एक rumor आया है, कि वो शयद ब्लैड मैन का role play करेंगे, फ्लेश पॉइंट में, ये एक टाइम टेवल की movie होगी, जो कि different type की होने वाली है, सौनी कंपनी ने एक ऐसा वीडियो लाँच करा, जिसमें कि Jay Johnson को दिखाया गया, जो कि Spider-Man को एक bad hero बताता है, और Mysterio को एक hero बताता है, तो काफी कमाल का funny वीडियो था, इसे देखिए का जरूर अगर आपने अभी तक नहीं देखा है, क्योंकि आपको Sony चैनल पर देखने को मिल जाए कि, YouTube चैनल पर, उसके साथ Charlie Angels का Officially Hindi poster लाँच कर दिए गया है, ये movie हिंदी में रिलीज होगी, अकर आपको नहीं पता है अभी तक, तो देख लीजेगा, trailer काफी कमाल का जबरदस्ट, वसी के साथ Flash Season का नया look लाँच हुगा है, जी हाँ, एक Blue Lighting में काफी कमाल का लग रहा है ये look, अगर आपको चैये for LATCHD में तो आप मेरे Twitter account से जाके download कर सकते हो, डेविड हारवर, जो की Black Widow Movie में Red Guardian का role play करने वाले है, उनकी finally recording shooting finish हो चुकी है, और उन्होंने ये post करके Instagram पर confirm करा, जो की वो काफी ज़्यादा मिस करने शूटिंगो, Samuel Jackson एक ऐसे पहले celebrity actor बन चुकी है, जो की Amazon Alexa में अपनी voice देंगे, तो लोगों को पसंद नहीं आ रहा है, क्योंकि Alexa एक female character है, पर वो Samuel Jackson अबाज देने वाले हैं, और आज की update ये है, कि Harley Quinn का एक नया लूंचू है, जो की काफी कमाल का लग रहा है, और वो ice skating करती नजर आएंगी इस scene में, उसी के साथ Spider-Man की यूनिवर्स की एक और नई मूवी देखने को मिलेगी, जो की Sony यूनिवर्स की भी होने वाली है, जिसका नाम है Madness, तो काफी कमाल की मूवी होने वाली है, साथी साथ, ब्रील एंसर का एक रूमर आया है, कि वो Star Wars में की इसी केरेक्टर को प्ले कर सकती है, और वो कौन सा केरेक्टर था भी ऐसा कुछ कुछ कंफर नहीं हुआ है, साथी साथ, कौन 3 अक्टूबर से स्टार्ट होने वाला है, तो जल्दी से आपको काफी सारे और अपडेट पता चलेंगे 3 अक्टूबर के बाद, जोगी मेरे यूटूब चैनल पर, तो गाइस, आज के लिए बस इतना ही, तो कैसा लागा अपडेट, कैसा लगा वीडियो, अगर आप ये वीडियो यूटूब पर देख रहें, चैनल को सब्सक्राइब करें, फेस्बूब भी देख रहें, पेज को लाइक करें, प्रिगे लिए मैं आपको ये वीडियो पसंद आतो, प्रिगे लागा में शेयर करो, जो बंद इस वीडियो नहीं देख रहें, या तो उस पर थैन उसके हाथ मारो, या पेर मारो, पर और कुछ मत मानना, बाबाई, जारों,